जय हिंद। दोस्तों, आज की वीडियो में हम ये जानेंगे कि averaging करने का सही तरीका क्या है। देखिए, अगर आप share market में निवेश करते होंगे, share market में निवेश करने से मेरा मतलब ये है कि अगर आप इक्विटी शेयर्स में निवेश करते होंगे, अगर आप इक्विटी शेयर्स में निवेश करते होंगे तो मेरा मानना यह है कि एक से ज़्यादा शेयर्स आपके पोर्टफोलियो में होंगे और अगर आपके पोर्टफोलियो में एक से ज़्यादा शेयर्स होंगे तो कई ऐसे शेयर्स होंगे जिनमें आपको अच्छा खासा प्लस में रिटर्न देखने को मिल रहा होगा और कई ऐसे भी शेयर्स होंगे जिनमें अच्छा खासा आपको माइनस में रिटर्न देखने को मिल रहा होगा। तो हम averaging कहाँ करते हैं? हम averaging उसी शेयर्स में करते हैं जिसमें हमें अच्छा खासा माइनस में रिटर्न देखने को मिल रहा है। हम उसमें और पैसा डालते हैं ताकि हमारी जो averaging की कॉस्ट है वो और नीचे हो जाए। और नो डाउट कहीं से भी ये गलत नहीं है, हमें ऐसा करना चाहिए। लेकिन जब हम अपने पोर्टफोलियो में averaging करते हैं तो हमें कुछ और बातों का भी ध्यान रखना चाहिए। Averaging करते समय कई लोग कई गलतियां करते हैं, उन्हीं सारी गलतियों पर आज की वीडियो में बात करेंगे ताकि उन सारी गलतियों को आप अवॉइड करके सही तरीके से अपने पोर्टफोलियो में averaging कर सकें। तो स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में। आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। मैं हूं अनवर अंसारी, चलिए पेश करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में आप सभी से कहा कि अगर हम इक्विटी शेयर्स में निवेश करते हैं तो हमारे पास एक पोर्टफोलियो होती है जिस पोर्टफोलियो में कई शेयर्स होते हैं और कई शेयर्स ऐसे भी होते हैं जिनमें हमें अच्छा खासा प्लस में रिटर्न मिल रहा होता है और कई शेयर्स ऐसे होते हैं जिनमें हमें अच्छा खासा माइनस में रिटर्न मिल रहा होता है। एक एग्जाम्पल के लिए समझने के लिए, समझने में आसानी हो जाए, हम ये मानकर चल रहे हैं कि हमारे पोर्टफोलियो में सिर्फ दो ही शेयर्स हैं और दोनों ही शेयर्स को हमने सौ सौ रुपए के प्राइस पर खरीद रखा है। अब देखिए, एक शेयर्स में हमें माइनस में रिटर्न मिल रहा है, यानी कि एक शेयर्स का प्राइस लगातार गिर रहा है और दूसरे शेयर्स को जिसको हमने सौ रुपए में खरीदा है उसका प्राइस लगातार बढ़ रहा है। अब अगर आपके पास पैसा आता है और अगर अब आपको averaging करना है तो किस शेयर्स में आप averaging करेंगे? ऑफकोर्स ज्यादातर लोग, 99% लोग इस गिरते हुए शेयर्स में averaging करेंगे, जो कि कहीं से भी गलत नहीं है। लेकिन जब ये शेयर्स लगातार गिरते रहेगी और फिर आपके पास पैसा आ जाएगा और फिर जब आपको averaging करनी होगी तो ज्यादा चांसेस है कि आप इसी शेयर्स में averaging करेंगे। और इसके बाद भी अगर आपके पास पैसा आया और ये शेयर्स लगातार गिर ही रहा है तो भी आप इसी शेयर्स में averaging करेंगे। और एक दिन averaging करते करते शायद आपके पास सारे पैसे खत्म हो जाए और ये जो विनिंग share है जो सौ रुपए से बढ़कर डेढ़ सौ रुपए पहुंच गया, दो सौ रुपए पहुंच गया, इसको भी आप बेच करके, क्योंकि इसमें आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हो गया है, इस शेयर में तेजी बनी हुई है, आपने जितना लगाया उसमें आपको प्रॉफिट ही मिला, अब आपको लगेगा कि आप प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। इस शेयर्स को भी बेच करके आप सारा पैसा इस गिरते हुए शेयर्स में लगा देते हैं averaging करने के चक्कर में कि हमारा जो averaging प्राइस है वो और नीचे आ जाए।
लेकिन क्या होगा दोस्तों कि अगर ये कंपनी आपको पता चले कि ये कंपनी यस बैंक निकल गई, ये कंपनी आइडिया निकल गई या फिर इसी तरह की कंपनी निकल गई, तो आपके पैसे का क्या होगा, आपका कैसा सिचुएशन होगा, कैसे आप अपने निवेश पर रिटर्न कमाएंगे, बताइए। अब देखिए, मैं यहाँ पे आइडिया और यस बैंक को गलत नहीं कह रहा हूँ। आइडिया और यस बैंक में जिन लोगों ने निवेश किया होगा उनको भी मैं गलत नहीं कह रहा हूँ, उन्होंने अपने रिसर्च से इस कंपनी में निवेश किया है। लेकिन फिलहाल अभी इस कंपनी के बहुत ही बुरी सिचुएशन है, इसलिए मैंने इसका नाम देना यहाँ पे प्रेफर किया। तो अगर आप शेयर्स चुनते हैं और आपकी शेयर्स की स्थिति आइडिया या फिर यस बैंक की तरह हो जाती है तो सोचिए आपके साथ क्या होगा। तो क्या हमें इसी तरह से averaging करना चाहिए? तो क्या इसी तरह से averaging करने का ये जो तरीका है ये सही है? सारा पैसा हमें गिरते हुए शेयर्स में निवेश कर देना चाहिए? और अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके मन में फिर stock market के बारे में क्या धारणा रहेगी? आपको तो ऐसा ही लगेगा ना कि ये तो गैम्बलिंग वाली जगह है, देखो मेरा सारा पैसा डूब गया, कितना भी कोशिश किया मैंने, अब मेरा पैसा भी रिकवर नहीं हो रहा है, यहाँ पे प्रॉफिट कमाना छोड़ो। तो दोस्तों, ये जो आपको share market से लॉस हुआ ना, इसके जिम्मेदार पूरी तरह से आप हैं और आपकी स्ट्रेटजी जिम्मेदार है, न कि share market जिम्मेदार है। Share market से बहुत सारे लोग करोड़ों अरबों रुपया बना चुके हैं, उनकी स्ट्रेटजी सही है इसलिए वो पैसा बना पा रहे हैं, आपकी स्ट्रेटजी गलत है इसलिए आपको लॉस हुई, या फिर अगर आप इस तरह का करेंगे तो आपको लॉस हो सकती है। आपको सही तरीके से averaging करना चाहिए। सही तरीका क्या है, चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में कहा कि अगर आप share market में निवेश करना चाहते हैं, यानी कि इक्विटी शेयर्स में निवेश करना चाहते हैं, तो आपके पास एक पोर्टफोलियो होगा, और अगर आपके पास पोर्टफोलियो होगा तो उसमें कई शेयर्स होंगे, और कई शेयर्स होंगे तो कई ऐसे शेयर्स होंगे जिनमें आपको प्लस में रिटर्न मिल रहा होगा और कई ऐसे शेयर्स होंगे जिनमें आपको माइनस में रिटर्न मिल रहा होगा। अब आपको करना है averaging. तो अब आपने देख लिया, फॉर एग्जाम्पल के लिए आपके पास दो शेयर्स हैं, अभी मैं यहाँ पे भी दो ही शेयर्स का एग्जाम्पल लेंगे। एक शेयर्स में लगातार गिरावट हो रही है और एक शेयर्स में तेजी बनी हुई है। अगर आपने शेयर्स खरीदा और पहली बार उसमें गिरावट हो गई या फिर दूसरी बार गिरावट हो गई तो आप averaging कीजिए, लेकिन आपको सारा पैसा एक ही शेयर्स में नहीं डालना चाहिए। सपोज कीजिए अगर आपके पास सौ रुपये है तो आप ऐसा कीजिए कि पचास रुपये इस गिरते हुए शेयर्स में डालिए और पचास रुपये इस बढ़ते हुए शेयर्स में डालिए। अब आपने जो निवेश किया है उस पर उद्देश्य आपका है प्रॉफिट कमाना, और आपने दो शेयर्स खरीदा है और आपको पता चल गया कि एक लूजर share है, एक विनिंग share है। तो भाई हमें पैसा किस में डालना चाहिए? हमें विनिंग share में पैसा डालना चाहिए ना। तो सारा पैसा ना डालकर कम से कम आधा पैसा तो डालिए कि कम से कम एक शेयर्स का हाल यस बैंक या फिर आइडिया की तरह हो जाए तो भी हमारे पास कम से कम एक ऐसा विनिंग share रहे जो हमें अच्छा खासा रिटर्न दे दे। तो कभी भी हमें averaging करने के चक्कर में सारा पैसा लूजर कंपनी के शेयर्स में नहीं डालना चाहिए। कुछ पैसा हमें ऐसे कंपनी में भी डालना चाहिए, ऐसे शेयर्स में भी डालना चाहिए जिसमें हमें लगातार रिटर्न मिल रही है।
क्योंकि देखिए दोस्तों, सिर्फ गिरावट में ही averaging नहीं होती है, averaging तेजी में भी होती है। जब हम जान गए हैं कि हमारी पोर्टफोलियो में एक अच्छा share है जो आग, अभी भी रिटर्न अच्छा दे रहा है और आगे भी रिटर्न अच्छा दे सकता है, तो उसमें हर समय पैसा डालना चाहिए। जैसे गिरावट में पैसा डालते हैं ना, वैसे तेजी में भी पैसा डालना चाहिए ताकि यहाँ से हमें मैक्सिमम रिटर्न मिल पाए। तो इस तरह से मेरे ख्याल से अगर आप averaging करेंगे तो आपके लिए अच्छा हो सकता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूं आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। और दोस्तों अगर आप share market में निवेश करते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आप निवेश करने की सोच रहे हैं तो इसके लिए आपको एक demat account की जरूरत पड़ती है। जिस demat account को मैं पर्सनली यूज करता हूं उस demat account का Link मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूं। अगर आप एक demat account खुलाना चाहते हैं तो उस Link पर क्लिक करके एक free demat account खुला सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप ऐसा चाहते हैं कि मैं इसी तरह की वीडियो बनाते रहूं और आप इसी तरह की वीडियो देखते रहें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर दीजिएगा। और इस वीडियो का आखिर में बस इतना ही कहूंगा कि अपना और अपने फैमिली का बहुत ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगा किसी इसी तरह की वीडियो में, तब तक के लिए बाय।